फार्मर प्रोटेस्ट, किसानों का आंदोलन, आज हम इस वीडियो में यही बात करेंगे। दोस्तों, हमारे देश में जो सत्ता में लोग बैठे हैं उनका मानना यह है कि अगर उनकी चीजों के खिलाफ कोई मुसलमान सड़कों पर उतरता है, प्रोटेस्ट करता है, तो ये सत्ता में जो लोग बैठे हैं कह देते हैं ये तो पाकिस्तानी है, टेररिस्ट है, ये तो प्रोटेस्ट करेंगे। वहीं अगर हमारे देश के स्टूडेंट यानी छात्र इनकी चीजों से ना इत्तिफाकी रखते हैं, यानी इनके कोई भी चीज का प्रोटेस्ट करते हैं किसी इनकी चीजों के खिलाफ, तो ये छात्र को यानी स्टूडेंट को कह देते हैं ये राष्ट्रद्रोही हैं, यानी देशद्रोही हैं। वहीं दोस्तों अगर हमारे सिख भाई कोई प्रोटेस्ट करते हैं तो ये सत्ता में लोग जो बैठे हैं हमारे देश के अंदर कह देते हैं तो खालिस्तानी है, इनका तो काम है प्रोटेस्ट करना, ये तो हमारी चीज़ों को प्रोटेस्ट करेंगे ही, हमारे खिलाफ की जो भी चीज़ हम करेंगे ये खिलाफ ही रहेंगे। पर दोस्तों अब हमारे देश की सड़कों पर किसान भाई हैं, यानी किसान का मतलब आप जानते हैं दोस्तों, जो पूरे देश भर का पेट भरते हैं, यानी हमारे अन्नदाता इस टाइम सड़कों पर है। अब उनका जो पेट है दोस्तों हमारे देश की जनता भर रही है, और वो किसानों की जो खेती है वो हमारे देश की जो सरकार है उनसे छीनना चाहती है। और अपने जो कुछ मित्र हैं, अंबानी हो गया, अडानी हो गए, और जो इनके मोदी के ही मोदी हैं, उनको ये उनकी जमीनों को उनसे छीन कर उनको दे देना चाहते हैं। दोस्तों बात जो है, ये किसान जो सड़कों पर उतरे हुए हैं वो तीन कृषि बिल को लेकर उतरे हुए हैं, और ये तीन कृषि बिल दोस्तों इस तरीके से पास किए गए, एक तो किसानों से इन्होंने चर्चा नहीं करी, किसान के लिए बिल लेकर आ रहे हैं, किसानों से चर्चा नहीं करी। वहीं साथ के साथ लोकसभा और राज्यसभा में भी इन्होंने चर्चा नहीं करी, इतना विरोध होने के बाद भी इन्होंने बिल को पास कर दिया। दोस्तों मैं आपको एक तस्वीर दिखाना चाहूंगा। तस्वीर में आपको दिख रहा होगा लंगर लगा हुआ। ये लंगर हमारे मुसलमान भाइयों ने किसानों के लिए लगाया है, और ये जो लंगर लगाया है मुस्लिम फेडरेशन ऑफ पंजाब ने लगाया है, एक, एक एनजीओ है, उन्होंने उसकी तरफ से ये लगा गया है। दोस्तों मुस्लिम फेडरेशन ऑफ पंजाब ने किसानों के लिए singhu border पे ये लंगर लगाया है। अब दोस्तों इससे भी लोगों को जलन हो रही होगी। अब मुझे लगता नहीं है दोस्तों कि कुछ दिन के बाद आपको ये देखने को मिले कि आतंकवादियों से लिंक जुड़े हुए हैं, आतंकवादी बाहर से फंडिंग कर रहे हैं किसानों का प्रोटेस्ट।
इसलिए किसानों का प्रोटेस्ट चल रहा है। आप कुछ दिन में ये खबर सुनने वाले हो, जल्द से जल्द रिपब्लिक टीवी, आज तक, जी न्यूज ऐसे चैनलों पर आपको ये खबर बहुत ही जल्द दिखने वाली। जैसे शाहीन बाग प्रोटेस्ट को बदनाम करने की कोशिश की गई थी, वैसे ही किसानों का जो आंदोलन है दोस्तों उसको भी बदनाम करने की कोशिश आपको जल्द से जल्द मिलेगी। कंगना आंटी जो है वो तो बदनाम करने में लगी हुई है, किसानों को आतंकवादी भी बोल चुकी है। दोस्तों मैं आपको एक ट्वीट दिखाना चाहूंगा, बहुत ही अच्छी बात लिखी है। सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जज हैं मार्कंडे काटजू, जज हैं पूर्व जज सुप्रीम कोर्ट के, उन्होंने बहुत ही जबरदस्त बात लिखी है। क्या लिखी है स्क्रीन पर देखिए। जो लोग कह रहे हैं कि सिर्फ पंजाब के लोगों को दिक्कत है, उन्हें बता दें कि आजादी के लिए फांसी पर चढ़ने वाले 121 में से तिरानवे पंजाबी थे। 121 लोगों में से तिरानवे पंजाबी थे दोस्तों। जब फांसी का, आज़ादी के बाद फांसी का टाइम आया था तो उसमें तेरा तिरानवे लोग, 93 लोग पंजाबी थे। उम्र कैद काटने वाले 2626 लोगों में से 2147 पंजाबी थे। तो अंग्रेज भी कह सकते थे कि जब बाकी देश को गुलामी से कोई समस्या नहीं है तो पंजाब के लोगों को ज्यादा दिक्कत क्यों है। दोस्तों हमारे देश की सरकार ये सोच रही है कि सड़कों पर सिर्फ पंजाब के किसान हैं तो हमें कोई दिक्कत नहीं लेनी चाहिए, हमारी तो वहां पर वैसे भी सरकार नहीं बनती है तो इन्हें दिक्कत नहीं लेनी चाहिए। पर इन्हें ये नहीं पता है कि अब जो इस किसानों की आवाज है वो पूरे देश में उठने लगी है। मध्य प्रदेश में, राजस्थान में, उत्तर प्रदेश में, हरियाणा में, पंजाब में। दोस्तों आठ तारीख को किसानों ने बंद भी बुलाया भारत का, कि सारे की सारी रोडों को बंद कर देना, भारत का बंद बुलाया। दोस्तों मैं आपको एक और फोटो दिखाना चाहूंगा, इस पर मैंने एक वीडियो भी बनाई थी, स्क्रीन पर आप फोटो देख रहे होंगे। इस फोटो में आपको तीन तस्वीर नजर आ रही होंगी। एक हमारे मुसलमान भाई नमाज पढ़ रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ हमारे हिंदू भाई पूजा कर रहे हैं और वहीं तीसरी तरफ अदरास कर रहे हैं हमारे सिख भाई। और ये दोस्तों फोटो जो निकल कर आई है singhu border से ही, किसान का जहां पर आंदोलन चल रहा है, किसानों का जो प्रोटेस्ट चल रहा है, वहीं से ये तस्वीर निकल कर आई है। अब भक्तों को मिर्चें लग गई हैं इस फोटो को देखकर। दोस्तों बड़े ही दुख की बात है, हमारे देश की सरकार जो हमारे देश का पेट भरते हैं, हमारे जो अन्नदाता हैं, वो इस टाइम सड़कों पर उतरे हुए हैं और उनकी बात मानने को तैयार नहीं है। दोस्तों किसानों का कहना यह है कि अगर सरकार ने हमारी बात नहीं मानी तो सरकार के बहुत ज्यादा बुरे दिन आने वाले हैं। चलिए दोस्तों आपकी क्या प्रतिक्रिया है इस मामले को लेकर और ये जो सब बातें मैंने आपको बताई इस पर आपकी क्या राय है, आप नीचे कमेंट बॉक्स पर जरूर बताइएगा। इस वीडियो को ज्यादा से शेयर करिएगा, लाइक जरूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब, बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि मैं जब भी नई वीडियो लेकर आऊंगा दोस्तों आपको पता चल जाएगा। चलिए इस वीडियो में इतना ही।